तो यहाँ पे देखिए Comments का मतलब होता है जब हम प्रोग्रामिंग लिखते हैं या प्रोग्राम कहीं पे लिखते हैं तो किस लाइन का क्या मतलब है उसके लिए हम यहाँ पे एक मैसेज डाल देते हैं। कमेंट एक ऐसा स्टेटमेंट होता है प्रोग्राम में जो कि प्रोग्राम के साथ में रन नहीं होता है, सिर्फ वो रीड किया जा सकता है और उसे हमारी प्रोग्रामिंग पे किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। बस उसे मेंशन करने के लिए यूज करते हैं, क्योंकि प्रोग्राम में कई बार आपको कोई अलग-अलग कॉन्सेप्ट यूज करने होते हैं या कौन सी लाइन का क्या मतलब है, किस वजह से वो लाइन लिखी गई है, ऐसा आप बताने के लिए आप वहाँ पे Comments लिखते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे ये कोड लिखा, एक बार हम इसको फिर से लिख दे रहे हैं, और यहाँ पे अगर आप ये बताना चाहते हैं कि ये जो लाइन है वो सिर्फ एक मैसेज को प्रिंट करने के लिए यूज की गई है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं प्रिंट मैसेज। तो दो तरह के Comments होते हैं। देखिए यहाँ पे मैंने लिखा है प्रिंट मैसेज, शॉर्ट में लिखने की कोशिश की है। तो यहाँ पे ये अब क्या होगा, यहाँ हैश के बाद में जो भी स्टेटमेंट लिखा गया वो एक कमेंट है। तो जब हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं तो देखिए यहाँ पे प्रिंट एमएस जो लिखा हुआ है मैसेज, उसका कोई इस प्रोग्राम में इफेक्ट नहीं होने वाला है। सिंपल जैसे ही हम रन करेंगे सिर्फ हमारा जो प्रिंट हेलो वर्ल्ड लिखा है वो प्रोग्राम का स्टेटमेंट है, वो एग्जीक्यूट होगा। और यहाँ पे हैश प्रिंट एमएस जो लिखा हुआ है वो एक कमेंट लाइन है, ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। इसका सिर्फ ये यूज होता है कि इस लाइन के अंदर किस प्रकार का कोड है, इसका क्या काम है। कई बार क्या होता है जब हम प्रोग्राम्स लिखते हैं और Comments नहीं लगाते हैं, उस प्रोग्राम को अगर कोई दूसरा रीड करता है, उसे कोई चेंज करना चाहता है, कोई बग फिक्स करना चाहता है, तो जब भी हम प्रोग्राम को लिखते हैं हमेशा हमें Comments का इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि हमारे प्रोग्राम को अगर कोई दूसरा मॉडिफाई कर रहा है या उसको रीड कर रहा है या चला रहा है, किसी भी प्रकार का अपडेशन या मॉडिफिकेशन करना चाहता है, तो ये Comments उस टाइम पे काफ़ी हेल्प करते हैं, क्योंकि उसको पता चलेगा किस लाइन में क्या स्टेटमेंट लिखा गया और इस लाइन का क्या यूज है।
तो Python प्रोग्रामिंग के कंप्लीट कोर्स के लिए download करें GyanXp mobile app.